नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि अंकोर वाट कहाँ स्थित है। ठीक है, हमें ये बताना है कि अंकोर वाट जो है वह कहाँ पर स्थित है। Option A Vietnam, option B Tibet, option C Indonesia और ऑप्शन डी कंबोडिया। तो इसका जो सही आंसर है वह है कंबोडिया, यानी अंकोर वाट जो है वह कंबोडिया में स्थित है। और अंकोर वाट में क्या है? अंकोर वाट में है सूर्य मंदिर। ठीक है, पूछा भी जाता है कि अंकोर वाट का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है, तो सूर्य मंदिर जो है वह कहाँ पर स्थित है? यह कंबोडिया में है और यह भगवान विष्णु को समर्पित यहाँ पर मंदिर है। तो यह भी आपको यहाँ याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किसे मानव आदि की जन्मस्थली माना जाता है। ठीक है, मानव की जन्मस्थली किस महाद्वीप को माना जाता है, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए एशिया महाद्वीप को, ऑप्शन बी यूरोप महाद्वीप को, ऑप्शन सी अफ्रीका महाद्वीप को और ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को। तो इसका जो सही आंसर है वह है अफ्रीका महाद्वीप को। ठीक है, तो मानव की जो जन्मस्थली माना जाता है वह माना जाता है अफ्रीका महाद्वीप को और इसको ब्लैक महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, काला, काला महाद्वीप इसको हम बोलते हैं अफ्रीका महाद्वीप को और इसी को बोला जाता है मानव की जन्मस्थली। आगे बढ़ेंगे कि भारत के किस क्षेत्र में सर्वप्रथम मनुष्य संबंधी पुरातात्विक प्रमाण मिले हैं। ठीक है, हमें यह बताना है कि भारत के किस क्षेत्र में सबसे पहले मनुष्य संबंधी जो साक्ष्य मिले हैं वो कहाँ पर मिले हैं। ऑप्शन ए सोहन घाटी, ऑप्शन बी नर्मदा घाटी, ऑप्शन सी बोलन घाटी और ऑप्शन डी बेलन घाटी। तो इसका जो सही आंसर है वह है नर्मदा घाटी। ठीक है, तो नर्मदा घाटी में सबसे पहले मनुष्य संबंधी पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है कि पाषाण युगीन लोगों ने सबसे पहले किसे पालतू बनाया। ठीक है, हमें बताना है कि जो पाषाण युग के लोग थे इन्होंने सबसे पहले किस जानवर को अपना पालतू बनाया। ऑप्शन ए गधों को, ऑप्शन बी कुत्तों को, ऑप्शन सी घोड़ों को और ऑप्शन डी भेड़ों को। तो इसका जो सही आंसर है वह है कुत्तों को। ठीक है, तो जो पाषाण युगीन लोग थे इन्होंने सबसे पहले कुत्तों को पालना सीखा और कुत्तों को अपना पालतू जानवर बनाया। और कुत्ते जो थे ये पाषाण युगीन लोगों की शिकार में हल मदद करते थे। जब वो शिकार करने जाते थे तो कुत्ते उनकी हेल्प करते थे।
आगे बढ़ेंगे कि भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? ठीक है, कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य ये हमें बताना है। ऑप्शन ए ब्रह्मगिरी से, ऑप्शन बी चिरांद से, ऑप्शन सी मेहरगढ़ से और ऑप्शन डी बुर्जहोम से। तो इसका जो सही आंसर है वह है मेहरगढ़ से। ठीक है, मेहरगढ़ से मिला है कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य। ठीक है, आगे बढ़ेंगे कि मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज क्या था, यानी सबसे पहले मानव ने किस अनाज को प्रयुक्त किया था ये हमें बताना है। ऑप्शन ए जौ, ऑप्शन बी गेहूं, ऑप्शन सी चावल और ऑप्शन डी बाजरा। तो इसका जो सही आंसर है वह है जौ, यानी मानव के द्वारा सबसे पहले जौ जौ को प्रयोग किया गया था। आगे बढ़ेंगे कि सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी। ठीक है, ये हमें बताना है कि जो सिंधु घाटी की सभ्यता है यह किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी। ऑप्शन ए मिस्र की सभ्यता, ऑप्शन बी मेसोपोटामिया की सभ्यता, ऑप्शन सी चीन की सभ्यता और ऑप्शन डी ग्रीक की सभ्यता। तो इसका जो सही आंसर है वह है कि ग्रीक की सभ्यता। ठीक है, तो जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी यह मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता और चीन की सभ्यता इसके समकालीन थी, लेकिन ग्रीक की सभ्यता की समकालीन नहीं थी। आगे बढ़ेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था। ठीक है, जो सिंधु घाटी के लोग थे इनका मुख्य व्यवसाय क्या था। ऑप्शन ए व्यापार, ऑप्शन बी पशुपालन, ऑप्शन सी शिकार और ऑप्शन डी कृषि। तो इसका जो सही आंसर था वह था व्यापार। ठीक है, तो जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे इनका जो मुख्य रूप से व्यवसाय था वह था व्यापार का। ठीक है, यहाँ के लोग ये व्यापारी वर्ग से संबंधित थे और ये व्यापार को ज़्यादा महत्व देते थे। आगे बढ़ेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह कौन था। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह या पत्तन नगर कौन था। Option A Kalibangan, option B Lothal, option C Ropar और ऑप्शन डी मोहनजोदड़ो। तो इसका जो सही आंसर है वह है लोथल। ठीक है, लोथल यहाँ का क्या था, बंदरगाह यानी कि पत्तन नगर था। आगे बढ़ेंगे कि हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता जो है इसके जो संपूर्ण क्षेत्र मिले हैं जहाँ जहाँ भी, अगर हम उन सभी को एक मैप में देखें तो उसका आकार किस प्रकार का बनता है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए वर्गाकार, ऑप्शन बी त्रिभुजाकार, ऑप्शन सी ऑप्शन सी त्रिभुजाकार और ऑप्शन डी गोलाकार। ठीक है, तो जो हड़प्पा सभ्यता है इसका जो आकार बनता है वह बनता है त्रिभुजाकार, यानी इसका सी ऑप्शन सही है। ठीक है, अगर हम इसके संपूर्ण क्षेत्रों को देखें तो उसका कुल मिला के जो आकार बनेगा वह एक त्रिभुज के आकार का बनेगा। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।